हाई फिरेंट्स आप लोग कैसे हैं आपका अपना चैनल साहिल एजुकेशन पॉइंट में आपका स्वागत है आज हम लोग बात करें कलास भी यह पार थर्ड आज का सब्जेक्ट है हिस्ट्री आउनर्स पेपर एट यू एस एड दोस्तों चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन का बटन दबा दें जिसे की जो भी वीडियो अपलोड करें सबसे पले आप तक पहुंच सके चले दोस्तों लोग सुरू करें कोश्चन पहला कोश्चन है जार्जो वांसी गटन की उपलब्दियों की भी बेचना करें दूसरा कोश्चन है अठाडे सो से अठाडे सो उन्तिस के बीच अमरीका विदेशी निती का पुनरावलोकन कीजिए तिसरा कोश्चन है जैक्षन के प्रजातंत्र की विश्यस्ताओं का विश्लेशन कीजिए सातवा कोश्चन है एक विश्वसक्ती के रूप में अमरीका के अभिवदय की विवेचना करें पांचवा कोश्चन है एस्पैनिस युद के कार्णू और परिनामों का वर्नन करें छठा कोश्चन है प्रथम महा युद में राष्टपती विल्सन की भूमिका का पुनराव लोकन कीजिए साथवा कोश्चन है राष्टपती एफडी रूजवेल्ट की विदेश नीती की विवेचना करें आठवा कोश्चन है अमेरिकी स्वातंतरता संग्राम के प्रभाव क्या थे ब्याख्या करें नववा कोश्चन है ग्रिह युद के पश्चात अमेरिका के पुनर निर्मान की तिहास पर प्रकाश डालें दस्वा कोश्चन है अमेरिकी समराज्यवाद पर एक निवन्द लिखें या संजुक्त राज अमेरिका के राष्टपती के रूप में अवराहम लिंकन के युगदानों की भी बेचना करें अमेरिकी समराज्यवाद पर एक निवन्द लिखें या संजुक्त राज अमेरिका के राष्टपती के रूप में अवराहम लिंकन की युगदानों की भी बेचना करें दोस्तों यह था आपका एक से लेकर के दस्ता का कोश्चन दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन का बटन दबा दें जिससे कि जो भी वीडियो में अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे तब तक लिजय हिन जय भारत